गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स हम आज एक न्यू वायरस के बारे में बात करेंगे जो कि दिल्ली में बहुत तेज़ी से फैल रहा है। ये क्यूलेक्स मॉस्किटो के द्वारा फैलाया जा रहा है। तो हम इस वीडियोस में कवर करेंगे what are common house mosquitoes कि कॉमन हाउस मॉस्किटोज़ जो हैं वो बहुत ही डेंजरस होते हैं। आजकल हम देख रहे हैं कि कोरोना वायरस के कोरोना वायरस दिन पे दिन बढ़ता ही जा रहा है। But in this days they are no one can be focus about the other virus जैसे कि अदर वायरस मर ही गए हैं कोरोना वायरस के आने के बाद। सो uh, हम आज बात करेंगे कि कुलेक्स मॉस्किटो के द्वारा जो भी वायरस है ये बहुत ही हानिकारक है in this state like Delhi. So Delhi में जनरली ये सब वायरस आते कैसे हैं? First of we have to understand it. तो मेन काजेस है rise in temperature. Generally in this days the temperature is rising very fast. So तो it is good for breeding of the mosquitoes. तो ये जो दिन है जो बहुत ही अच्छे होते हैं breeding of the mosquitoes. So ये तो फर्स्ट थिंग्स हो गया कि this types of mosquitoes is growing very fast. And the second is dirty of stagnant water. जो भी जमा हुआ पानी होता है वहाँ से ये लोग बहुत तेज़ी से ब्रीडिंग होते हैं। So it is very important causes for coming the comings the mosquitoes here. So generally हम मॉस्किटोज़ को तो बहुत हल्के में लेते हैं, but it is very dangerous in the summer vacations because their breeding is very fast and they are they are make causes from several dangerous disease like a fever, tuberculosis and dengue and other disease we are etcetera we know that. So uh, इस समय तो दिल्ली में इससे बहुत सारे केसेस मतलब आ रहे हैं, जैसे कि डेंगू, टाइफाइड, चिकन पुनिया, ऐसे extra extra we have to look it. तो ये जनरली हमारे ब्रेन को डैमेज करता है और हमारी बॉडी को भी बहुत वीकनेस कर देता है। सो, हम इसे बचने के लिए बहुत सारे स्टेप दिल्ली गवर्नमेंट ले चुकी है, जैसे कि हम डिस्कस करेंगे, जैसे ब्रीडिंग आइडियल टेम्परेचर्स, जिसका इसका ब्रीडिंग का आइडियल टेम्परेचर है वो ten degree Celsius to forty degree Celsius है, which is good for breeding them. मतलब कि इनके फैलने या उत्पादन होने का जो डिग्री है वो टेन डिग्री सेल्सियस से फोर्टीन डिग्री सेल्सियस तक की है। तो जैसा कि हम इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये है मॉस्किटोज़ जो कि इस समय बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है। इसके काटने से जो वायरस हैं जो इन्फेक्टेड पर्सन के अंदर जाते हैं और वहीं से ये बीमारी शुरू होती है। तो हम लोग ने जैसा बोला कि दिल्ली गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे स्टेप लिए हैं इसे रिड्यूस करने के लिए, जैसे कि long acting insecticide was also distributor destroy the mosquitoes वैगन्स, ठीक है। तो लार्वा जो होता है जो डिस्ट्रॉय कर देते हैं इसको एंटीसेप्टिक के द्वारा। तो इन दिस केसेस की अच्छा हुआ major step they have to taken it, जैसे अंडरग्राउंड फॉगिंग, फॉगिंग के द्वारा जो होते हैं मैनी सारे मॉस्किटोज को किलिंग किया जाता है। तो यानी बहुत सारे स्टेप लिए गए हैं दिल्ली गवर्नमेंट। तो at last we have to taking about are talking about just what the government also taking a major step about it, but we have also responsible about it. Just uh, um, reproductions of uh, mosquitoes we have some major role, so we have to take a proper step to stop it. Just like uh, हम लोग बहुत सारे जगहों पे uh, गड्ढे खोदते हैं और वहाँ पे पानी स्टोर हो जाते हैं, स्टेगनेंट होते हैं। तो इन दिस काजेज़ के वो वहाँ पे बहुत सारे मॉस्किटोज़ उत्पादन होने की संभावना बढ़ जाती है। जैसे टैंक हो गया और भी गमले के में पानी हुआ, जमा जमा हुआ पानी हो जाता है। तो इन दिस केसेस को breeding of mosquitoes is very fast. So हम पॉसिबल करना होगा कि जहाँ पानी स्टोरेज है वहाँ पे कम हो या तो ना के बराबर ही हो, वहाँ पे ड्राई ही रखें, ठीक है। और इस समय बहुत सारे पर्सनस जो हैं उसे ध्यान नोटिस नहीं दे रहे हैं इस मॉस्किटो पे। सो, जैसे कि टैक्स कलेक्शन में इस समय थर्टी फर्स्ट मार्च चल रहा है, तो most of the peoples is busy on the tax collections, house surveys, inspectings of definition. So इन इन सब चीज़ों से बहुत सारे लोग बिजी हुए हैं। तो।